हे दोस्तों, Sreeparna Sree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ख़ास वीडियो होने वाला है। चाहे आप एक लड़का हो या फिर लड़की हो, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास और इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि मैं आज आपको पांच ऐसी बातें बताऊंगी जो अगर आप अपने पार्टनर के साथ मैच करते हो तो आपको बहुत ही इजीली पता चल जाएगा कि आपके पार्टनर आपको खोने से डरता है या नहीं। और ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि अगर आपके पार्टनर आपको खोने से नहीं डरेंगे तो फिर आप दोनों में प्यार कम होता जाएगा। एक relationship में खोने का डर रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जो आज मैं पांच पॉइंट बताऊंगी, ये पांच पॉइंट अगर आपके पार्टनर में है तो इसका मतलब वो आपको खोने से बहुत ही ज़्यादा डरते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और अगर मान लो एक भी पॉइंट मैच नहीं करता है तो इसका मतलब वो आपको खोने से बिल्कुल भी नहीं डरते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, फिर मैं दूसरी वीडियो बना चुकी हूँ कि खोने का डर कैसे पैदा करें, वो वीडियो आप ज़रूर जाके चेक कर लेना। आप सर्च करना खोने का डर कैसे पैदा करें Sreeparna Sree करके, आपको वो वीडियो मिल जाएगा, तो देख लेना। लेकिन उससे पहले ये वीडियो आप देख लो, ये जो पांच पॉइंट है इसको सही से देख लो और अपने पार्टनर के साथ मैच करके देखो कि उनके साथ कितने मैच हो रहे हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल में नए हो तो आप इसे सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना कर जाओ। तो पहले पॉइंट में आ जाते हैं, अगर आपके पार्टनर आपको खोने से डरेंगे तो वो आपके सामने बात बात पे माफ़ी मांगेंगे। मतलब कुछ भी वो गलत कर देंगे तो उससे पहले वो दस बार आपसे माफ़ी मांगेंगे कि सॉरी मुझे माफ़ कर दो, मैं ऐसे नहीं कहना चाहता था, या फिर मैं ऐसे नहीं बोलना चाहता था, या फिर मुझसे गलती हो गया, मैं गलत बोल दिया। जबकि आपको लगेगा ये इतना बड़ा गलती है भी नहीं, आप उनको ये समझाओगे अरे ये तो कुछ भी नहीं है, ऐसे क्यों बोल रहे हो, लेकिन फिर भी वो गिल्ट फील करेगा और बार-बार आपसे माफ़ी मांगेंगे। तो अगर इस टाइप की साइन आपके पार्टनर से मैच हो रहा है तो कंग्रेचुलेशन, वो आपको खोने से बहुत ही ज़्यादा डरते हैं। इसलिए हमेशा उसके मन में डर रहता है कि कुछ गलती ना हो जाए, पार्टनर मुझे छोड़ के ना चला जाए। इसी डर से वो बार-बार आपसे माफ़ी मांगता रहता है छोटी-मोटी चीज़ों के लिए भी, ठीक है। तो ये होगी आपकी फर्स्ट पॉइंट। अब सेकंड पॉइंट में आ जाते हैं कि अभी जो मैं बताने वाली हूँ आप सुन के बिल्कुल हैरान हो जाओ। अगर आप सोचो कि ऐसा भी भला हो सकता है, तो ये कौन सा पॉइंट है? यह है दोस्तों, अगर पार्टनर आपको खोने से डरेंगे तो आपको वो झूठ बोलेंगे। जी हाँ दोस्तों, अभी सुन के आप सोचोगे कि ये भला कैसी बात हुई, तो इसके पीछे का लॉजिक ये है, अगर आपके पार्टनर आपको खोने से डरेंगे तो वो कभी नहीं चाहेंगे कि आप नाराज़ हो जाओ, गुस्सा हो जाओ, इसलिए कभी-कभी वो आपको झूठ बता सकते हैं सिर्फ आपके दिल रखने के लिए। वो रिस्क नहीं लेना चाहेंगे कि आप गुस्सा हो जाओ, आप उसके ऊपर नाराज़ हो जाओ। इसके पीछे का जो माइक्रो लेवल ऑफ जो साइकोलॉजी का सत्य है ये यही है कि वो आपको खोने से डरते हैं और इस वजह से वो रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और इस वजह से ही उसने झूठ बोला। तो ये चीज़ आप ज़रूर नोटिस करना। तो अगर आपके पार्टनर आपको झूठ बोले तो पहले ही गुस्सा मत हो जाना, थोड़ा सा खुश भी हो जाना अंदर से कि वो आपकी परवाह करता है, इसीलिए वो झूठ बोला है, ताकि आप नाराज़ ना हो जाओ, आपके दिल ना टूट जाए, ठीक है। अब चलो थर्ड पॉइंट में आ जाते हैं। अगर पार्टनर आपको खोने से बहुत ज़्यादा डरेंगे तो वो बहुत ज़्यादा आपकी परवाह करेंगे। मान लो अगर आप किसी भी चीज़ के लिए बोलते हो कि ये चीज़ मुझे पसंद नहीं है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे वो चीज़ ना करने के लिए, मतलब कि आपकी पसंद नापसंद की बहुत ज़्यादा केयर करेंगे, क्योंकि वो आपको खोने से डरते हैं। वो कभी भी रिस्क नहीं लेना चाहेंगे कि आपकी नापसंद की चीज़ करके वो आपके सामने छोटा हो जाए या फिर आप उसे डिसलाइक करने लगो। इस वजह से आप जो चीज़ के लिए मना करोगे वो बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए। अगर पार्टनर ऐसा कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो आपको खोने से डरते हैं। अब दोस्तों चौथे पॉइंट में आ जाते हैं कि पार्टनर ऐसा क्या करते हैं अगर वो आपको खोने से डरते हैं। तो जो चौथा पॉइंट है यह है दोस्तों, अगर पार्टनर आपको खोने से डरेंगे तो अब वो आपको बार-बार एक ही सवाल पूछेंगे कि तुम मुझे कभी छोड़ के तो नहीं चले जाओगे, तुम मुझे कहीं धोखा तो नहीं दे दोगे, तुम किसी और के लिए मुझे छोड़ तो नहीं दोगे, तुम मेरे साथ कभी विश्वासघात तो नहीं करोगे, तुम किसी और से बात तो नहीं करते हो। तो इस तरह से वो बार-बार आपको पूछेंगे। कई बार आपको इरिटेशन भी हो सकता है कि यार एक ही बात क्यों बार-बार पूछते हो, क्या तुम मुझे बिलीव नहीं करते, क्या तुम मुझ पे शक करते हो। लेकिन दोस्तों एक्चुअल में ऐसी बात नहीं है, वो आपको हद से ज़्यादा खोने से डरते हैं, इसी वजह से वो बार-बार पूछ के सेटिस्फाइड होना चाहते हैं कि हाँ आप उनको नहीं छोड़ के जाओगे, ठीक है। तो अगर आपके पार्टनर आपको बार-बार पूछ रहे हैं तो आप प्लीज़ गुस्सा मत हो जाओ, क्योंकि इसके पीछे का जो रीज़न है वो एक्चुअल में आपको खोने का डर ही है। अब दोस्तों पाँच नंबर पॉइंट में आ जाते हैं कि अगर आपके पार्टनर आपको खोने से डरेंगे तो वो क्या करेंगे। तो पाँच नंबर जो पॉइंट है यह है दोस्तों, अगर पार्टनर आपको खोने से डरेंगे तो वो आपके गुस्से से बहुत ज़्यादा डरेंगे, ठीक है। मतलब कि वो आपको किसी भी हाल में गुस्सा नहीं दिलवाना चाहेंगे। मान लो किसी कारण से आप गुस्सा हो जाओ तो वो तुरंत मनाने की कोशिश करेंगे, मतलब आप गुस्सा हो गए तो उसका दुनिया ही उजड़ जाएगा। वो बहुत तरह तरह की चीज़ें सोचने लगेंगे कि अगर गुस्सा ज़्यादा दिन तक चला तो हो सकता है आपका इंटरेस्ट किसी और के ऊपर चला जाए, या फिर आप अगर उसके ऊपर गुस्सा हो जाओगे तो हो सकता है आप किसी और को प्यार करने लगे, किसी और से बात करने लगे। ये सब कुछ सोच के वो गुस्से को कभी भी लंबा नहीं खींचेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अगर वो आपके गुस्से का बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है, मतलब आप जब गुस्सा करते हो तो, तो वो कुछ भी करके आपके गुस्से को जो है ना शांत करवाने की कोशिश करता है और आपके गुस्से से वो बहुत ज़्यादा डरते हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो डेफिनेटली पार्टनर आपको खोने से डरते हैं। तो ये जो पांच मैं पॉइंट बताई, ये पांच पॉइंट में कौन सा कौन सा आपके पार्टनर के साथ मैच हो रहा है मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। और अगर एक भी पॉइंट मैच नहीं हो रहा है तो ज़रूर आप खोने का डर कैसे पैदा करें Sreeparna Sree करके सर्च कर लो और वीडियो अभी देख लो, फिर उसको अप्लाई करना आज से ही शुरू कर दो। दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो सब में शेयर कर दो, सबको पता होना चाहिए कि ये उसका जो पार्टनर है उसको खोने से डरते हैं या नहीं। अगर आप मेरे साथ डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फोन से या फिर स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर पेड कॉलिंग बुक करके भी आप मेरे साथ डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।